ऑलराइट, नेक्स्ट सेक्शन अपने ग्रीन जोन से uh, चालू करते हैं, जिसका एक सवाल आपका एग्जाम हॉल में पूछा जाना काफ़ी लाइकली है, which is called error in measurements. Now error in measurements का एक सवाल काफ़ी लाइकली जो आपसे नीट के एग्जाम में पूछा जाता है। सो इस चैप्टर को ध्यान देना, लंबा चौड़ा कतई नहीं है, कोई इंटीग्रेशन नहीं, कोई डिफ्रेंसिएशन नहीं है, सिंपल सिंपल सी कैलकुलेशन होती है। तो अगर आपको एरर की कैलकुलेशन आती है तो आपके नंबर आने के काफ़ी चांसेस बढ़ जाएंगे। ऑलराइट, तो सबसे पहले हम बात करते हैं Errors in Measurements में सिग्निफिकेंट फिगर्स की। So when we talk about significant figures, हम ये कहते हैं कि कोई भी, जैसे आप कोई भी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है, जैसे फॉर एग्जांपल, अच्छा ये सवाल कई लोगों का ये आता है कि सर ये सारी चीज़ें हम डॉक्टरों को पढ़ाने का क्या यूज़ है, क्यों पढ़ाते हैं ये? देखो, आप लोगों को पेशेंट्स का इलाज करना है, श्योर I understand, पर वो इलाज करने का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कि आप उस पेशेंट को ये बोलेंगे कि जाके अपना मेडिकल टेस्ट करवाओ। उस मेडिकल टेस्ट में उसका हीमोग्लोबिन, इओसिनोफिल और उसके जो जो भी पैरामीटर आपने कहे हैं, उसका यूरिन टेस्ट, ब्लड टेस्ट, उसका एमआरआई और वो जितने भी आपने टेस्ट लिखे हैं, उस टेस्ट में उसकी आपकी जो जिन भी स्केल से, जिन भी मशीनों से उसकी रीडिंग ली गई है, वहां पे उस मशीन में एक एरर होना पॉसिबल है। तो कोई भी फिजिकल क्वांटिटी जब हम मेजर करते हैं, उस फिजिकल क्वांटिटी के बारे में we can say कि we are sure इतनी वैल्यू है, लेकिन एट the same time ये थोड़ा सा है, अनसर्टेनिटी है, because इससे अच्छा इस इंस्ट्रूमेंट से हम मेजर नहीं कर सकते। अ, जैसे फॉर एग्जांपल ये एक स्केल है, <clears throat> इस स्केल का जो भी लीस्ट काउंट है वो लीस्ट काउंट होता है कि जैसे आपका जो, अ, सिक्स इंच का स्केल आप अपने, अ, you know geometry box में रखते हैं, तो उसका लीस्ट काउंट जो है, अ, या सिक्स, अ, सिक्स इंच वाला वो जो है उसका लीस्ट काउंट अगर आप सेंटीमीटर स्केल यूज कर रहे हैं तो लीस्ट काउंट होता है एक मिलीमीटर, उससे कम की वैल्यू आप उस स्केल से नाप नहीं सकते। तो ये जो स्केल है इसका जो भी लीस्ट काउंट है वो आपकी एरर के चांसेस होते हैं। अ, उसी को एरर को इम्प्रूव करने के लिए we use, uh, vernier caliper use करते हैं, उससे भी better this is called micrometer, या फिर, अ, इसको हम स्क्रू गेज भी बोलते हैं। तो इस इंस्ट्रूमेंट को यूज़ करके, अ, हम इसको यूज़ कर सकते हैं। मैं इसको एंड ऑफ the session में आपको इसको थोड़ा सा यूज़ करना सिखाऊंगा। अ, जैसे फॉर एग्जांपल कोई पेन है, उस पेन की रिफिल जो है, रिफिल का डायमीटर नापना हो तो आप स्केल से नहीं नाप सकते, लेकिन इस, अ, को यूज़ करके, because ये माइक्रोमीटर में आपकी रीडिंग देता है, तो इसको यूज़ करके हम नाप सकते हैं। और ज़्यादा प्रिसीजन चाहिए तो आपको और बढ़िया इंस्ट्रूमेंट चाहिए होगा। नाउ, अ, हर इंस्ट्रूमेंट जो भी हम यूज़ करते हैं उस, अ, रीडिंग जो भी आती है, जो भी हमारी मेजरमेंट्स हैं, उसके साथ हम कहते हैं सिग्निफिकेंट फिगर्स। तो उस रीडिंग में क्या-क्या सिग्निफिकेंट फिगर्स है उसके लिए हमने कुछ रूल्स बनाए हुए हैं, तो वो समझना जरूरी है। अगर सवाल आएगा डायरेक्ट आपको अगर रूल्स पता है, इनको आप आइडेंटिफाई करके डायरेक्ट तो चार नंबर ले सकते हैं। तो सिग्निफिकेंट फिगर्स में हम ये कहते हैं कि it is, uh, measured value of a physical quantity. तो कोई भी फिजिकल क्वांटिटी उसकी मेजर्ड वैल्यू है। The digit about the correctness of which we are sure, जिसकी करेक्टनेस के बारे में वी आर श्योर कि हाँ ये तो करेक्ट है, plus the last digit which we are doubtful. तो अगर आपने, अ, जैसे फॉर एग्जांपल ये पेन है, इस पेन का अगर आपने, अ, अपने, अ, जो स्केल है उससे अगर इसकी रीडिंग नापी और आपने कहा eleven point two two centimetre है, फॉर एग्जांपल कोई डेटा रख रहा हूं मैं, तो 11.2 के बारे में हम ये कह सकते हैं कि भाई 11 तो पक्का है, 0.2 जो है वो 0.3 भी हो सकता है, 0.1 भी हो सकता है, so we are not sure about, but मुझे लगा 0.2 है, वो आपका कहलाता है last digit which we are doubtful, और ये कहलाते हैं significant figures. Number of significant figures in a physical quantity, it depends on the least count of the instrument use. तो जो भी हमने इंस्ट्रूमेंट यूज किया उसका जो लीस्ट काउंट है उस पर डिपेंड करेगा कि आपके सिग्निफिकेंट फिगर्स क्या होंगे। नाउ इसको आइडेंटिफाई करने के अपने uh, तीन रूल्स हैं। तो पहला रूल है which says all non zeros. छह रूल हैं जो आपको यहाँ पे अच्छे से समझने हैं, और ये रूल ऐसे है कि भाई हमने रूल बना लिए, uh, कुछ बनाना था हमने ये रूल बना लिया, अब इन रूल्स के बेसिस पे हम बाकी सारी कहानी करने वाले हैं, तो हमें रूल पता होने चाहिए। We can not से कि भाई हमें रूल नहीं पता, उस वजह से नंबर छूट जाएंगे अगर आपको रूल्स नहीं पता होंगे, ठीक है। तो पहला रूल है कि all non zero digits are significant. तो हम ये कहते हैं जैसे फॉर एग्जांपल नंबर है x is equal to five six seven eight, ये हमने कोई नंबर दिया है, तो इस केस में जितने भी आपके नॉन जीरो डिजिट्स हैं वो सारे सिग्निफिकेंट हो जाएंगे। तो इस केस में वन टू थ्री फोर चार आपके सिग्निफिकेंट डिजिट हैं। सिमिलरली वन नाइन एट अगर लिखा हुआ है तो उसमें आपके तीन सिग्निफिकेंट डिजिट है, फाइव सिक्स सेवन एट में आपके तीन सिग्निफिकेंट डिजिट्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट रूल ये कहता है all zeros occurring between the two non zero digits are significant. तो अगर आपका नंबर है फाइव जीरो सेवन नाइन, इस केस में भी आपके सिग्निफिकेंट डिजिट चार हैं। तो अगर ये आपके फाइव जीरो है, ये फाइव जीरो सेवन नाइन, तो इस केस में भी आपके सिग्निफिकेंट डिजिट चार हैं, बिकॉज ये जीरो जो है इन आपके नॉन जीरो डिजिट्स के बीच में आ रहा है। थर्ड रूल ये कहता है in a number less than one the zeros to the right of the decimal places to the left and to the left of the non zero digits are not significant. इसका मतलब ये है कि अपना कोई नंबर है x is equal to zero point zero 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 eight one, if that is the case, हमने अगर ऐसे नंबर दिया हुआ है तो उस केस में आपका एट वन जो है, यहाँ पे एग्जांपल सेवन टू है, तो उस केस में आपका सिर्फ और सिर्फ टू सिग्निफिकेंट डिजिट्स हैं, ठीक है। ये आपका सिग्निफिकेंट डिजिट यहाँ पे टू है, ठीक है। सिमिलरली एक और एग्जांपल है, इसको one point zero zero seven two कर दें, इसी को अगर मैं यहाँ कर दूं one point zero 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 eight one, now इस केस में आपके ये पांचों सिग्निफिकेंट हो जाएंगे। तो अगर आपका यहाँ पे जीरो है तो सिर्फ ये आखिरी के दो सिग्निफिकेंट है, यहाँ पे अगर वन आ गया है या कोई और नंबर आ गया, नॉन जीरो डिजिट आ गया है, उसके बाद उसकी वजह से आपके बीच के सारे जीरो सिग्निफिकेंट हो जाएंगे, ठीक है। रूल्स है, इसको ध्यान रखना है आपने, ठीक है। चलो नेक्स्ट नेक्स्ट इस पे बात करते हैं which says rule number four है अपना, जो ये कहता है कि all zeros to the right of the last non zero digit in a decimal place are significant. तो अगर आपका कोई नंबर है वैसे लिखा हुआ है जैसे x is equal to कोई क्वांटिटी है zero point zero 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 एट वन, उसके बाद जीरो जीरो। तो इस केस में ये जो आखिरी के चार हैं ये आपके सिग्निफिकेंट हो जाएंगे। तो इस केस में हम कहेंगे ये चारों आपके सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। राइट? हाँ, इस वाले केस में ये देखेंगे तो थ्री सिग्निफिकेंट फिगर्स, ये वाले तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स हो गए और इसके पहले वाले ये नहीं होंगे। वन जीरो जीरो अगर बात कर रहे हैं तो इस केस में आपके तीन सिग्निफिकेंट हो गए। तो इसी को अगर मैंने ऐसे लिखा होता है कि x is equal to one point zero zero zero, ये पॉइंट है, तो उस केस में आपने सिग्निफिकेंट डिजिट आपके तीन हो जाएंगे, सिग्निफिकेंट फिगर्स यहाँ पे तीन, सॉरी चार हो जाएंगे। तो इस केस में सिग्निफिकेंट फिगर आपके चार हो गए, चारों आपके इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है रूल नंबर फाइव है, all zeros to the right of the non zero digits are not significant. तो अगर आपने नंबर ऐसे लिखा है, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं नंबर लिखता हूँ x is equal to five lakh, तो इस केस में सिग्निफिकेंट सिर्फ और सिर्फ आपका फाइव है। यहाँ पे अगर पॉइंट लगा के कुछ लिख देंगे नॉन जीरो, वो सब सिग्निफिकेंट हो जाएगा फिर। पर इस केस में हम यहाँ क्या कह रहे हैं कि आपका फाइव लाख में सिर्फ और सिर्फ एक आपका सिग्निफिकेंट है। सो आखिरी के जीरो जो होते हैं, इस एज सिंपल एज that, जैसे हम कहते हैं कॉमन अपने हिंदी भाषा में ऐसा इस्तेमाल करते हैं हम कि वो लखपति है, ठीक है, लखपति या करोड़पति है, मतलब क्या है कि मिनिमम एक लाख रुपए, उससे ज्यादा एक लाख से लेकर नाइन्टी नाइन लाख तक कुछ भी हो सकता है। पर अगर लखपति कहलाना है तो उसके पास कितना हो, तो सिग्निफिकेंट क्या हो गया, एक लाख सिग्निफिकेंट उसके लिए हो गया। एग्जैक्ट उसका बैंक अकाउंट या एग्जैक्ट उसका जब हम टैली करेंगे और उसके बाद फिगर्स ऐड करके वो करेंगे, उस केस में एग्जैक्ट नंबर आएगा। पर अभी क्या है, लखपति करोड़पति, तो सिग्निफिकेंट क्या हो गया, एक उसका सिग्निफिकेंट हो जाएगा यहाँ पे। रूल नंबर सिक्स कहता है all zeros to the right of the last non zero digit become significant. ये बड़ा इंपॉर्टेंट रूल है, इसको अच्छे से समझना। When they come from a measurement, तो अगर हम ये कह रहे हैं कि हमने एक्चुअली फिजिकली मेजर किया, अभी तो हमने कहा कि वो लखपति है, ठीक है, पर हमने एक्चुअली उसके घर जाके उसकी बैंक की वो पासबुक देखी, घर में जितना पैसा रखा था सबका एक एक करके हिसाब लगा और हमने एग्जैक्ट कहा कि उसका इतने रुपए इतने पैसे हैं। अगर ये मेजरमेंट से आ रहा है तो फिर हर चीज आपका, हर डिजिट जो हमने रिपोर्ट की है वो आपकी सिग्निफिकेंट हो जाएगी। उस केस में आखिरी के जीरो उड़ा दो, ये शुरू के रख लो, ये सब नहीं बात करेंगे हम, फिर हर चीज को सिग्निफिकेंट मानेंगे वहां पे। फॉर एग्जाम्पल अगर हमने डिस्टेंस दो शहरों के बीच में कहा कि वो तीन हज़ार पचास मीटर है, तो अगर नॉर्मली ये मेजरमेंट से नहीं आया होता तो थ्री जीरो फाइव मिला के तीन आपके सिग्निफिकेंट होते, बट ये क्योंकि हमने कहा है कि मेजर किया है हमने, तो इस केस में आपके चार सिग्निफिकेंट हो जाएंगे, तो चारों आपके थ्री जीरो फाइव जीरो सिग्निफिकेंट हो जाएंगे, ठीक है। सिमिलरली अगर इसी डेटा को हम ऐसे एक्सप्रेस कर दें कि इतने मीटर है, उसको मैं कहूँ three point zero five zero kilometre, तो यहाँ पे फिर आपके चारों सिग्निफिकेंट हो गए। और उसी को अगर मैं ten to the power five centimetre की टर्म में लिख दूँ या फिर इसको मैं किसी और टर्म में एक्सप्रेस कर दूँ, तो वो आपके सारे सिग्निफिकेंट वो कहलाएंगे, because they are coming from a measurement. I hope ये सिग्निफिकेंट फिगर्स आपको समझ में आया। इसके बाद हम ये बात करना शुरू करते हैं राउंडिंग ऑफ की।
Now rounding off, rounding off में हम ये कहते हैं कि मान लो कोई एक आपका राउंडिंग ऑफ आपने I am sure छोटी क्लासेस में पढ़ा हुआ है, फिफ्थ सिक्स सेवन्थ में राउंडिंग ऑफ पढ़ाना हम स्टार्ट कर देते हैं। तो हम ये कहते हैं कि राउंडिंग ऑफ करने के जो अपने पाँच रूल्स हैं उनमें पहला रूल ये है कि if the digit to be dropped is less than five, तो अगर आपको मान लो ये एक नंबर है सेवन पॉइंट एट टू, इसको आपने राउंड ऑफ करना है टू सिग्निफिकेंट डिजिट में, तो अभी यहाँ पे थ्री सिग्निफिकेंट है, आपको टू सिग्निफिकेंट में इसको राउंड ऑफ करना है। तो यहाँ पे जो आखिरी डिजिट है वो अगर आपका फाइव से छोटा है तो उस केस में आप इसको ड्रॉप कर सकते हैं। तो सेवन पॉइंट एट टू इज, अगर हम बात करें, इसको हम यहाँ लिख सकते हैं seven point eight two is almost same as seven point eight, because आपको दो ही सिग्निफिकेंट चाहिए थे। क्यों ये नहीं पता, बट मान लीजिए दो ही में चाहिए थे, तो यहाँ जो तीन सिग्निफिकेंट है उस केस में हमने इस टू को ड्रॉप कर दिया because ये पांच से छोटा है। नेक्स्ट रूल ये कहता है कि the digit to be dropped is more than five, तो आप जिस डिजिट को ड्रॉप कर रहे हैं वो मोर देन फाइव है, तो ये मेरा नंबर होता है सेवन पॉइंट एट एट मान लो, तो इसको आप लिखते हैं अप्रोक्सीमेटली सेवन पॉइंट नाइन, तो ये नंबर हो जाएगा टू सिग्निफिकेंट डिजिट में सेवन पॉइंट नाइन। उस केस में ये जो आखिरी का एट है जो कि आपका फाइव से ज्यादा है, जब इसको हमने ड्रॉप किया तो हमने इसको यहाँ पे एक बढ़ा दिया, उसको हमने प्लस कर दिया, तो सेवन पॉइंट नाइन हो जाएगा। इस एग्जाम्पल में हम कह रहे हैं कि सिक्स पॉइंट एट सेवन है, उसको आपने राउंड ऑफ करना है टू सिग्निफिकेंट में, तो आप उसको सिक्स पॉइंट नाइन लिख दें, आप उसका सेवन की वो ड्रॉप करके एक आगे बढ़ा सकते हैं। सेवन पॉइंट ट्वेल्व पॉइंट सेवन एट है, इसमें अभी देखेंगे तो चार सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं अपने, उसको मुझे तीन में करना है, तो उस केस में हम यहाँ पे ट्वेल्व पॉइंट एट कर सकते हैं, तो इसको ड्रॉप करके हमने एक आगे इंक्रीज कर दिया। ना इसका जो नेक्स्ट रूल है, next rule says rule number three के if digits to be dropped is five, अगर पांच से कम है तो ड्रॉप कर दो, पांच से ज्यादा है तो एक आगे बढ़ा दो, हम ये अभी तक कहते आए। बट अगर जो आपने ड्रॉप करना है वो एग्जैक्ट फाइव है, उस केस में हमें क्या करना है, उसके लिए रूल है followed by digits other than zero, और फाइव के बाद आपके जीरो uh, के अलावा कोई और डिजिट्स हैं, then the preceding digit is raised by one. तो अगर आपका नंबर है one sixteen point three five one, उसको अगर आपने अभी पांच सिग्निफिकेंट है, आपको इसको तीन में करना है, तो उस केस में फाइव से फाइव वन है, ठीक है, तो इसको अगर आप इससे मतलब वो करेंगे तो इस केस में हम इसको सिक्सटीन पॉइंट फोर कर सकते हैं, तीन सिग्निफिकेंट में ये आ जाएगा, ठीक है। सिमिलरली अगर हम इसको कह रहे हैं six point six point seven five eight है, उसको राउंड ऑफ करके आप सिक्स पॉइंट एट कर सकते हैं इसके हिसाब से। तो ये जो नंबर है, ये जो फाइव है, इसको अगर आपने ड्रॉप करना है, देखो इसी को अगर मैंने इसको मैं ऐसे समझाता हूँ, चलो इसको ऐसे देखना, ये जो हम यहाँ कह रहे हैं सिक्स पॉइंट फाइव एट, ठीक है, सिक्स पॉइंट सेवन फाइव एट, इसी को अगर मुझे राउंड ऑफ करना होता तीन सिग्निफिकेंट में, तो इसको राउंड ऑफ करते हैं हम लिखते हैं सिक्स पॉइंट सेवन सिक्स।
अगर तो मुझे तीन में राउंड ऑफ करना होता तो 6.78, बिकॉज आखिरी डिजिट जो ड्रॉप कर रहे हैं वो पाँच से ज़्यादा है। इसको हमें करना है टू सिग्निफिकेंट में। टू सिग्निफिकेंट में अब इन, इन दोनों में वो करना है। उसके बाद हमने नोटिस किया पाँच है, पाँच के आगे एक नॉन जीरो है, तो उसका मतलब हमने इसको एक बढ़ा दिया। तो इसको भी अगर हम यहाँ से यहाँ लाएंगे तो ये आप क्लियरली देख सकते हैं कि अब ये तीन जो है इसको मुझे अगर बढ़ाना है तो सिक्स पॉइंट एट ये हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट रूल कहता है रूल नंबर फोर के digit drop to be dropped is five followed by zeros. अगर आपका फाइव है उसका जीरो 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 है, then the preceding digit is left unchanged even if it is, uh, if it is even, और वो आपका अगर ऑड है तो हम उसको एज ए छोड़ देते हैं। इसका मतलब क्या है कि अगर मेरा नंबर है x is equal to let's say four point zero five zero, ये ऐसे कह लेते हैं फोर पॉइंट एट फाइव जीरो, ये आपका नंबर है, ठीक है। इसको ड्रॉप करना है तो ये तो अगर वन से ज़्यादा है तो ये बढ़ा दो, वन से वन जीरो जीरो है, इसको यहाँ पे हम इग्नोर कर देंगे। तो उस केस में अगर मैं इसको टू सिग्निफिकेंट में करना ही चाह रहा हूँ तो ये अगर जो फाइव है, ठीक है, तो उसकी जगह हम इसको लिखेंगे फोर पॉइंट एट, बिकॉज ये जो फाइव है उससे पहले वाला डिजिट जो है वो अगर इवन है तो उसको हम ऐसे ही छोड़ देंगे। अगर ये नंबर होता है let's say y is equal to four point seven five zero, तो इसको हम कहते हैं अप्रोक्सीमेटली ये हो जाएगा four point eight. These are the rules, ये रूल्स है, हम इनको से फॉलो करेंगे। क्यों है, कैसे है, बनाने वालों ने बना दिया, ठीक है। तो ये आपका फाइव जो आप ड्रॉप कर रहे हैं अगर उससे पहले ऑड है तो उसको हम बढ़ा देंगे, इवन है तो we will leave it as is. तो ये अपने राउंडिंग ऑफ के रूल्स हैं। आई होप ये चीजें आपको समझ में आई। Alright, now let's talk about error in measurement. देखो गलतियां हो जाती हैं, कोई भी अगर आप मेजरमेंट करेंगे तो उसमें जो है आपकी गलतियों के चांसेस होते हैं। मेजरमेंट में गलतियां हो जाती हैं। कुछ गलतियां जो होती हैं which are random errors. Random errors या ये हैं कि आपने जैसे फॉर एग्जांपल इसकी लेंथ अगर आप नाप रहे हैं तो उस लेंथ को नापते हुए अगर आपने यहाँ से देखा, यहाँ से देखा, यहाँ से देखा तो आपको अलग अलग रीडिंग मिलेगी। मान लीजिए मैं यहाँ पे इस वक्त वेइंग स्केल पे खड़ा हूँ और मान लीजिए मेरा वजन सत्तर किलो है, मान लीजिए, ठीक है। सो मैं यहाँ से देखूंगा तो मुझे सेवेंटी किलोग्राम दिख रहा है यहाँ पे, और जो स्केल पे रीडिंग आई है। आप अगर यहाँ से देख रहे हैं तो आपको लगेगा सर आपका वजन तो सिक्सटी एट है, कोई यहाँ से देखेगा तो दे कैन से कि सर सेवेंटी टू है। तो इट इज़ पॉसिबल कि कहाँ से आप देख रहे हैं, किस तरह से ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो उसमें गलतियाँ हो जाए। टाइम पीरियड अगर आप पेंडुलम का मेजर कर रहे हैं तो उसको कितने रोटेशन हुए हैं, घड़ी को ऑन ऑफ करते हुए जो गलतियाँ होती हैं, जैसे आपने स्टॉप वॉच ऑन की है ऑफ की है तो उस टाइम पे रैंडम एरर हो जाती है। स्पेशली आपके लिए इंपॉर्टेंट इसलिए बिकॉज आप मेडिकल उसमें जब डॉक्टर्स टेस्ट लिखते हैं, वो टेस्ट करते हैं लोग पैथोलॉजी लैब में, तो उसमें गलतियां होने के चांसेस होते हैं। हमें पता होना चाहिए कितनी गलतियों के चांसेस पॉसिबल हैं, बिकॉज हर गलती एक डॉक्टर के हिसाब से, एक पेशेंट के हिसाब से, हर इलाज के हिसाब से बहुत सिग्निफिकेंट रोल प्ले करती है, ठीक है। सो इसको बारे में हमें पता होना बड़ा ज़रूरी है और इसीलिए एक सवाल इसका नीट के एग्जाम में हम आपसे पूछते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है आपके लिए, ठीक है। सो यहाँ पे हम कहते हैं एरर इन मेजरमेंट। तो आपकी जो एब्सोल्यूट एरर होएगी उसका मतलब ये है, उसको हम लिखेंगे जो आपकी डेल्टा ए है, अगर मान लो कोई एक क्वांटिटी हम मेजर कर रहे हैं So we will say error जो होएगी वो मेजर्ड वैल्यू, उसको लिखोगे मेजर्ड वैल्यू माइनस उसकी ट्रू वैल्यू या एक्चुअल वैल्यू। तो एक्चुअल वैल्यू इतनी होनी चाहिए, लेकिन हमने जो मेजर की है उसकी वैल्यू इतनी आई है और यहाँ पे ये एरर के चांसेस हैं। तो अगर इसमें अगेन या ट्रू वैल्यू जो है इसके ऊपर भी बहुत सारे डिबेटेबल और बहुत सारे वो चीज़ें हैं कि ट्रू वैल्यू क्या होती है किसी चीज़ की। तो से फॉर एग्जांपल लेंथ अगर किसी रॉड की हमने कहा कि 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे हम उसको, या रूम टेम्परेचर 27 डिग्री सेंटीग्रेड पे हम कहेंगे कि भाई ये वाली चीज़ जो है इस लेंथ पे इतनी है, ठीक है, ये आपकी ट्रू वैल्यू हमने डिनोट कर दिया। अब उसके बाद टेम्परेचर जैसे इंक्रीज होएगा या टेम्परेचर डिक्रीज होएगा, उसी रॉड को आप चेन्नई में ले गए, अपने राजस्थान के डेजर्ट में ले गए या उसको आप सियाचिन में ले गए, तो वहाँ पे टेम्परेचर चेंज के हिसाब से उसकी लेंथ कम ज़्यादा होगी। उस वजह से जो एरर आपकी आ सकती है उसको भी हम सिग्निफिकेंट एरर में यहाँ पे काउंट करते हैं कि आपकी एक्चुअल मेजर्ड वैल्यू और एक्चुअल वैल्यू में फ़र्क आ गया। हालांकि Errors in Measurement नहीं है, बट यहाँ पे आपका एक्सपेंशन या आपके कंप्रेशन की वजह से वैल्यू चेंज हो गई। तो ट्रू वैल्यू उसकी 25 डिग्री पे अलग है, ट्रू वैल्यू उसकी 40 डिग्री पे अलग है, ट्रू वैल्यू उसकी 10 डिग्री पे, 5 डिग्री पे, माइनस दस डिग्री पे अलग वैल्यू होगी, ठीक है। चलो इसके बाद हम बात करते हैं the measurement of any physical quantity is performed with the help of an instrument, ठीक है, then the maximum possible error in the measurement is equal to the least count of that instrument. तो अभी जैसे मैंने आपको स्केल दिखाया था, माइक्रोमीटर दिखाया था, तो आपका जो भी लीस्ट काउंट है वो वहां पे कहते हैं हम उसकी uh, उतनी एरर होने का, because we can never be sure कि उसकी जो लेंथ है लीस्ट काउंट से कम कैसे हम नाप सकते हैं, वो हम श्योर नहीं हो सकते, ठीक है। uh, यहाँ पे हम बात करते हैं जो आपकी डेल्टा है आ गई, जो आपके एग्जाम हॉल में बहुत ही कॉमन ये दो चीज़ें, इनका ध्यान रखना, फ्रैक्शनल एरर और परसेंटेज एरर। तो इस केस में अगर मान लीजिए कोई फिजिकल क्वांटिटी थी ए, उसकी ट्रू वैल्यू तो ए नॉट थी और हमने उसको जो एक्चुअली मेजर किया वो ए आया, तो डेल्टा ए आपकी एरर है। तो इस केस में फ्रैक्शनल एरर जो है उसको हम लिखते हैं delta A divided by A. ये हो गई फ्रैक्शनल एरर। फ्रैक्शनल एरर का मतलब क्या है, परसेंटेज वाइज कितनी एरर उसमें एज अ फ्रैक्शन दिख रही है। तो सिर्फ फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूँ कि ये आपका पेन है जिसकी लेंथ आपकी 11 सेंटीमीटर है या 10 सेंटीमीटर है, उसमें अगर आपकी 10 सेंटीमीटर मान लो इसकी एक्चुअल लेंथ है और हमने उसे नापा 10.5, तो उस केस में 0.5 डिवाइडेड बाय 10 सेंटीमीटर में ये आपकी फ्रैक्शनल एरर हो जाएगी। अगर यहाँ से जयपुर की बात करके कोटा से जयपुर आपका लेट्स से 250 किलोमीटर मुझे लगता है एक्चुअल वैल्यू है, पर जब हम कार से गए और हमने उसे नापा वो 248 निकला, तो उस केस में हम कहेंगे 2 किलोमीटर जो दोनों का डिफरेंस है डिवाइडेड बाय 250, ये आपका फ्रैक्शनल एरर हो जाएगा। परसेंटेज एरर इसी चीज को हम 100 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये कहेंगे delta A by A multiplied by 100। तो ये करने के बाद आप कहते हैं इतने परसेंट एरर है। तो यहाँ से जयपुर अगर 2 किलोमीटर का एरर है फॉर 250 किलोमीटर, तो हम कहेंगे 2 बाय 250 मल्टीप्लाइड बाय 100, ये आपका परसेंटेज एरर मेजरमेंट में है। एक और चीज जो अपने लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है वो आपको ध्यान रखना है, हम हमेशा कोशिश करते हैं कि परसेंटेज एरर जो है अपनी वो 5% से कम होनी चाहिए।
पाँच परसेंट अगर देखेंगे तो it's still on a higher side, but हम ये कहते हैं कि पाँच परसेंट से कम ही होनी चाहिए। पाँच परसेंट से ज़्यादा अगर है तो एक्सेप्टेबल नहीं होएगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप आलू प्याज खरीद रहे हैं, आपने एक किलो आलू खरीदा, ठीक है, एक किलो आपने एप्पल खरीदे, एक किलो बनाना लिया, उस केस में अगर आपने वो प्याज जो खरीदे हैं वो एक किलो प्याज में अगर पाँच परसेंट कम ज़्यादा है, you will not worry so much, ठीक है, you will say चल ठीक है ना, कौन एक प्याज वापस लेने जाएगा उसके पास। लेकिन अगर मान लीजिए आपने एक किलो सोना खरीदा, there are I am sure there are लोग होंगे ऐसे जो एक किलो सोना भी खरीदते होंगे, एक किलो सोना खरीदा और उसमें अगर पाँच परसेंट की एरर निकल आई, now that is very very high, because आपने पाँच परसेंट सोना मिस कर दिया वहाँ पे। एक किलो का पाँच परसेंट उसको मल्टीप्लाइड बाय जो भी सोने का रेट है, बहुत बड़ा अमाउंट हो गया। तो वहाँ पे तो पाँच परसेंट भी बहुत ज़्यादा एरर है, वहाँ पे आप चाहेंगे वो एरर आपकी एक परसेंट भी ना हो बल्कि point zero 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 five होना चाहिए। इसीलिए जो तराजू इस्तेमाल करते हैं, सब्जी वालों की तराजू अलग है, उसमें एरर थोड़ी कम ज़्यादा भी हो जाए, वी डोंट केयर, बट जो गोल्ड स्मिथ आपकी तराजू यूज़ करेगा टू मेजरमेंट, बहुत ही ज़्यादा प्रिसाइज होनी चाहिए और उसके साथ हवा का भी इफेक्ट ना आए वगैरह वगैरह, उन चीज़ों का हम ध्यान रखते हैं। तो ये डिपेंड करेगा कि आपकी किस सिचुएशन में, किस सिनेरियो में आप इसकी कैलकुलेशन कर रहे हैं। बट इन physics भी इन जनरल से हमारी कैलकुलेशन इलेवन ट्वेल्थ में वी से कि five percent up to five percent is acceptable, वो भी हालांकि ज़्यादा है, बट वी से कि चल अप टू फाइव इज एक्सेप्टेबल, ठीक है। सो ये डेटा ध्यान रखना। चलो हाँ, इस पर अब आगे बढ़ते हैं। यह कहते हैं हम कॉम्बिनेशन ऑफ एरर। तो हमने अगर मल्टीपल चीज़ें, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल देके समझाता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल ये मैंने ये अपना आईपैड है, इसको मैंने कैलकुलेशन किए तो मैंने इसकी एक स्केल यूज़ किया जिसकी वजह से मैंने उसकी स्केल से इसकी लेंथ मेजर की और ब्रेड्थ मेजर की। ना उस लेंथ और ब्रेड्थ को क्योंकि मैंने एक पर्टिकुलर स्केल पे यूज़ किया है, उन दोनों में चांसेस ऑफ एरर आपके दोनों में बढ़ जाएंगे, बिकॉज लेंथ में भी आपकी एरर आएगी जो भी फ्रैक्शनल एरर है, और ब्रेड्थ में भी आएगी बिकॉज लीस्ट काउंट उसका है, ठीक है। उस केस में हम कहते हैं कि अगर आपका ए प्लस बी, जैसे फॉर एग्जांपल हम पेरीमीटर कैलकुलेट कर रहे हैं, लेंथ प्लस ए आपकी एक वैल्यू है, बी आपकी दूसरी वैल्यू है, उन दोनों को ऐड करके हम एक्स जानना चाह रहे हैं। उस केस में हम कहेंगे डेल्टा एक्स जो एक्स में मैक्सिमम पॉसिबल एरर है वो आपकी delta A plus delta B होगी। तो लेंथ में जो आपकी पॉसिबल एरर है और ब्रेड्थ में जो आपकी पॉसिबल एरर है, उन दोनों को हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। उन दोनों को ऐड करके हम कहेंगे कि डेल्टा एक्स आपकी वैल्यू आई। सो इसका एक एग्जांपल ले लेते हैं। अगर हम कहें x is equal to let's say A plus B कह रहे हैं, ठीक है, बी में आपकी लेट से दो परसेंट एरर पॉसिबल है और ए में आपकी वन परसेंट एरर पॉसिबल है। ये हमने जिसको भी इस्तेमाल किया है, वहाँ जो भी इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल किया है, मान लीजिए एक परसेंट एरर उसमें हो जाती है ए के मेजरमेंट में और बी के मेजरमेंट में मान लो दो परसेंट हो जाती है, तो उस केस में एक्स की जो आपकी गलती मैक्सिमम पॉसिबल है वो आपकी तीन परसेंट हो जाएगी। तो तीन परसेंट चांस है एक्स की वैल्यू जो हम रिपोर्ट कर रहे हैं उसमें तीन परसेंट गलती होगी, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं ये क्वांटिटी लूंगा x is equal to A plus B, now यहाँ पे लोग ये कहते हैं कि सर ए प्लस बी कर रहे हैं तो उसकी मैक्सिमम एरर अगेन यहाँ पे Delta A plus delta B आती है। तो लोग कई बार स्टूडेंट्स ये कहते हैं सर इस केस में तो माइनस होना चाहिए। नाउ हम यहाँ पे बात कर रहे हैं मैक्सिमम पॉसिबल एरर की, मैक्सिमम पॉसिबल एरर। तो मैक्सिमम पॉसिबल एरर ये है कि मान लो सेम एग्जांपल ले लेते हैं, तो इसमें बी, बी में दो परसेंट की एरर पॉसिबल है, दो परसेंट हमने कम नापी, ए में एक परसेंट एरर पॉसिबल है, एक परसेंट हमने ज़्यादा नापी, तो उस केस में इसमें ए प्लस बी में और ए माइनस बी में मैक्सिमम पॉसिबल एरर आपकी दोनों को हम एल्जेब्रिकली ऐड करेंगे, वो तीन परसेंट पॉसिबल है, ठीक है। तो ये आपका एल्जेब्रिकली ऐड होएगा अगर हम इन दोनों को प्लस करें चाहे माइनस करें, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखना है। ऑलराइट, नेक्स्ट इसके बाद बात करते हैं कॉम्बिनेशन है अगर आपका x is equal to A divided by B, अगर यहाँ पे a डिवाइडेड बाय बी की बात हो रही है तो उस केस में जो आपका मैक्सिमम फ्रैक्शनल एरर है उसको हम लिखेंगे delta x by x is equal to delta A by A plus दोनों की फ्रैक्शनल एरर इस बार ऐड करेंगे, ठीक है। और अगर परसेंटेज वो कर देंगे, पिछली बार तो हमने उनको ऐड कर दिया था, इस बार हम फ्रैक्शनल एरर जो है या इसी को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपकी फ्रैक्शनल एरर ऐड हो जाएँगी। तो से फॉर एग्जांपल ए बी का वही हम बात कर लेते हैं यहाँ पे, तो डेल्टा एक्स बाय एक्स जो आएगा आपका, अब इसको एग्जांपल लेंगे उससे और क्लियर हो जाएगी बात, ठीक है। Will be equal to delta A by A, तो अगर हमने कहा था delta A by A plus delta B by B, ये आपकी uh, दोनों की फ्रैक्शनल एरर है, और इसी को अगर हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ पे भी हंड्रेड से और यहाँ पे भी हंड्रेड से और यहाँ पे भी हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो फिर आप परसेंटेज एरर ऐड कर सकते हैं इसमें, ठीक है। सिमिलरली uh, अगर यहाँ पे दोनों मल्टीप्लाई हो रहे होते तो भी ये काम आता, ठीक है। या अगर यहाँ पे a to the power n या पी क्यू है, b to the power m, c to the power p, अगर इस तरह की टर्म यहाँ पे हुए तो ये जो a to the power n है ये आपकी फ्रैक्शनल एरर उसी n से मल्टीप्लाई हो जाएगी, ठीक है। आ, अगर ये m से m to the power था तो ये आपकी फ्रैक्शनल एरर या परसेंटेज एरर उस m से मल्टीप्लाई होके डेल्टा b बाय बी आ जाएगा। ऑलराइट, चलो अब इसी के बेसिस पे कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, स्पेशली वो वाले सवाल जो हमसे नीट के एग्जाम में इससे पहले पूछे गए। नाउ ये हमसे सवाल पूछा गया है, सवाल है कि if the error in the measurement of radius of a sphere is two percent, तो अगर आप एक स्फेयर है उसका रेडियस अगर आप मेजर कर रहे हैं उसमें आपकी जो गलतियों के चांसेस हैं वो दो परसेंट है। Then question is then find the error in the determination of volume of the sphere. तो अगर आप वॉल्यूम पता करना चाहते हैं या सरफेस एरिया पता करना चाहते हैं तो पहले वॉल्यूम क्योंकि आपसे नीट में पूछा था उसकी बात कर लेते हैं, फिर मैं आपको सरफेस एरिया का सेपरेट सवाल करवा दूंगा। तो दो परसेंट आपकी वॉल्यूम एरर पॉसिबल है, तो सॉरी दो परसेंट आपकी रेडियस में पॉसिबल है, वॉल्यूम में बताना है कितना होएगा। सो, यहाँ अगर हम लिखें volume V is equal to four pi by three R cube, ठीक है, ये आपका वॉल्यूम होता है, ठीक है। तो इस केस में अगर हम इस रिलेशनशिप को देखेंगे तो अगर मुझे पता करना है डेल्टा वी बाय वी, that will be equal to four pi by three constant है, पाई की वैल्यू कांस्टेंट है, तो इसमें एरर के चांसेस नहीं है बिकॉज मेजरमेंट से ये आ रहा है, उसकी वजह से इसमें एरर आएगी। So that will be equal to, इसको आप लिखेंगे three multiplied by delta R by R, दोनों को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लें, हंड्रेड से यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा। So delta V by V multiplied by hundred, यानी कि परसेंटेज एरर आ गई, will be equal to three multiplied by delta R by R जो है आपकी परसेंटेज है, ये अपने को दी हुई है टू परसेंट, टू परसेंट, सो ये आ गया आपका सिक्स परसेंट, राइट, सिक्स, सिक्स परसेंट, ठीक है, विच मीन्स आपका option number B would be the right answer. Now यही सवाल अब अगर आपसे पूछा जाए वहां पे वॉल्यूम की बजाय मुझे कहा जाए surface area of sphere. Now ये बात अपने को पता है, सरफेस एरिया की अगर हम बात करें तो सरफेस एरिया ए, उसको आप लिखते हैं four pi R square. Now इस केस में आपको डेल्टा ए बाय ए अगर बताना है कि मुझे डेल्टा ए बाय ए और multiplied by hundred percentage error, so that will be equal to four pi constant है, so this will be equal to twice delta R by R. ये अपने को यहाँ पे टू परसेंट दे रखा है, so this will be equal to two multiplied by two percent, यानी कि फोर परसेंट हो जाएगा। तो सरफेस एरिया में अगर पूछा होता तो चार percent would have been my right answer. Volume के लिए आपका छह परसेंट आंसर है। पेरीमीटर पूछते तो दो परसेंट आंसर होता because perimeter is two pi R, वो सेम वही रहता, ठीक है। सो आई होप ये चीज़ आपको समझ में आई। ऑलराइट, नेक्स्ट क्वेश्चन neet 2018 का सवाल है। क्वेश्चन से the student measure the diameter of a small steel ball using a screw gauge. Alright, screw gauge, screw gauge मैंने अभी आपको दिखाया था थोड़ी देर पहले। So this is how screw gauge looks like. इसको माइक्रोमीटर या फिर स्क्रू गेज भी बोलते हैं। तो इसको इस्तेमाल करके हम एक बॉल का डायमीटर मेजर कर रहे हैं, ठीक है। Alright, with a least count of point zero one centimetre, ये आपके इसका लीस्ट काउंट है point zero one centimetre. The main scale reading is five millimetre, आपके मेन स्केल की रीडिंग आई five millimetre and zero of circular scale division coincide with twenty five divisions above the reference level. और आपकी वहां पे जो स्केल आपका uh, जो आपका रोटेटिंग स्केल है वो 25 डिवीजन पे वहां पे कॉन्साइड किया है, ठीक है। एक और चीज यहाँ पे दी हुई है, screw gauge has a zero error of point zero four, point zero zero four centimetre. सवाल है correct diameter of the ball क्या होएगा। नाउ इसको दो सिनेरियो में सवाल सॉल्व करते हैं कि मान लीजिए आपकी पहले जीरो एरर नहीं होती, ठीक है। जीरो एरर का मतलब ये है, पहले मैं आपको समझाता हूँ कि अगर मान लीजिए मैं वेइंग स्केल पे खड़ा हूँ और वेइंग स्केल पे मेरा वजन आया सेवेंटी, ठीक है, लेकिन मेरे वेइंग स्केल पे दो किलोग्राम की जीरो एरर है। जीरो एरर का मतलब ये कि इफ आई स्टेप डाउन, अगर मैं नीचे उतर जाऊं तो वो वेइंग स्केल ऐसा है कि दो वो तो दिखाता ही है, ठीक है, वो जीरो कोई भी नहीं भी खड़ा है तो दो किलो पे उसकी सुई होती है। अब जब मैं उसके ऊपर खड़ा हो गया और रीडिंग सेवेंटी आई तो उस केस में हम जो ओरिजिनल उसकी जीरो एरर थी वो ओरिजिनल में से माइनस कर देंगे। इसका मतलब है कि मेरा वजन सिक्सटी एट होएगा उस स्केल के हिसाब से।
ठीक है, तो जीरो एरर पे वापस आते हैं, इसको बाद में माइनस कर लेंगे। तो यहाँ पे जो आपकी रीडिंग होएगी डायमीटर डी, उसको आप लिखेंगे, आ, ये जो आया आपका पाँच, मेन स्केल रीडिंग इज फाइव, इसको आप लिखेंगे फाइव, नोटिस करना वो मिलीमीटर है, तो सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो हो गया जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर प्लस आपका जो काउंटिंग है, ठीक है, तो ये जो आपका पाँच सेंटीमीटर, तो यहाँ पे ये रीडिंग आई, ठीक है, इसको अगर आप देखेंगे तो पाँच सेंटीमीटर, सॉरी पाँच मिलीमीटर, तो ये रीडिंग है। ये वाला जो है इसका लीस्ट काउंट है पॉइंट जीरो वन और वहां पे अभी रीडिंग आ रही है पच्चीस, तो इसका मतलब होएगा ये हो गया आपकी, इसमें जो रीडिंग इसने मेजर की है वो हो जाएगा आपका zero point zero zero one multiplied by twenty five, ठीक है, ट्वेंटी फाइव ये आपकी रीडिंग हो गई। तो इसका डायमीटर जो है ये हो गया zero point sorry zero point five plus इसको जब आप मल्टीप्लाई करेंगे ये हो जाएगा आपका जीरो पॉइंट जीरो टू फाइव, तो इसको जब आप ऐड करेंगे तो ये हो गया जीरो पॉइंट फाइव टू फाइव। ये तो हो गया मेरी value without zero error. Now zero error क्या है, वो आपकी माइनस पॉइंट जीरो जीरो फोर है। इसको दूसरे शब्दों में जीरो एरर ऐसे भी समझ सकते हैं। आ, कई बार स्टूडेंट ना जीरो एरर पे कंफ्यूज हो जाते हैं क्लास में, तो उसको समझाने के लिए मैं एक और एग्जांपल देता हूँ जिससे आपको क्लियर हो। ये सवाल आ गया तो पूरे चार नंबर चाहिए। जीरो एरर ऐसे समझना जैसे हम मिठाई की दुकान पे जाते हैं, मिठाई की दुकान पे जाके आपने कहा कि मुझे रसगुल्ले दे दो, गुलाब जामुन दे दो, बर्फी दे दो, जो भी आपकी मिठाई आपने खरीदनी थी। दुकानदार ने क्या किया, वो डब्बा नहीं तोलता है, तो उसने क्या किया है कि पहले ही डब्बे को वहां पे रखा और उसके बाद उसने जीरो दबा दिया। तो इसका मतलब है कि डब्बे के साथ अब रीडिंग जीरो हुई और एक किलो जो मिठाई ले रहे हैं उसका तो एक किलो मिठाई डालेगा। लेकिन अगर आप उस तराजू से डब्बा हटा दें तो क्योंकि डब्बे के साथ जीरो रखा हुआ था तो अब उसकी वैल्यू जो रीडिंग जो है वो नेगेटिव में जाएगी, बिकॉज उसकी जीरो रीडिंग आपने उसको रीसेट कहाँ पे किया था, डब्बे के साथ किया था, और उसकी अब जीरो एरर माइनस में चली जाएगी। इसका मतलब है जो रीडिंग आपकी एक्चुअल रीडिंग आएगी, एक्चुअल नहीं, तो एक्चुअल जो रीडिंग आएगी आपकी that will be equal to D minus आपकी जीरो एरर, ठीक है। सो ये जीरो एरर uh, इसको ऐसे लिख लेते हैं, तो डी हो गया आपका जीरो पॉइंट फाइव टू फाइव जो रीडिंग आई माइनस माइनस zero point zero zero four, right. यही अगर आपका प्लस में होता तो आप इसकी वैल्यू प्लस करते हैं यहाँ पे, ठीक है। सो इसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो पॉइंट फाइव टू नाइन, ठीक है, ये इसमें माइनस माइनस प्लस होकर ऐड हो जाएगा। सो जीरो पॉइंट फाइव टू नाइन यानी कि option number D would be the right answer for this particular problem. I hope ये आपको चीज समझ में आई। Next question. Question says in an experiment four quantities A, B, C and D are measured with percentage error 1%, 2%, 3% and 4% respectively. ठीक है, quantity P is calculated as follows. तो P को हमने ऐसे कैलकुलेट किया हुआ है, हमें बताना है टोटल परसेंटेज एरर P में कितनी पॉसिबल है, मैक्सिमम पॉसिबल एरर क्या होगी। नाउ सिंपल सवाल है, इसको अगर आप लिखेंगे तो इसको आप लिख सकते हैं P is equal to A cube B square divided by C multiplied by ये मेरा ख्याल है डी होना चाहिए, ये यहाँ पे प्रिंटिंग मिस्टेक है, तो this should be C D, ये ए नहीं डी होना चाहिए, ऑलराइट, बिकॉज ए तो ऊपर है ही, ऑलराइट, ये हो गया। तो नाउ इसमें जब हम बात करेंगे परसेंटेज एरर ए पी में कितनी आएगी, तो पी की percentage error that will be equal to three times percentage error A plus two times percentage error B plus delta C by C plus delta D by D, ठीक है। ये आपकी परसेंटेज एरर ऐसे लिख देंगे। अगेन ये प्लस है और ये सारी चीज़ें ऐड हो रही है बिकॉज ये डिनोमिनेटर में डिवाइड भी हो रही थी, लेकिन हम मैक्सिमम परसेंटेज एरर चाहते हैं इसलिए हम सबको ऐड कर देंगे। सो इसकी वैल्यू हो जाएगी थ्री मल्टीप्लाइड बाय ए में कितनी है one percent plus two multiplied by B में two percent plus three plus four, और सबको मैं परसेंटेज अलग से लिख रहा हूँ, मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड दोनों साइड किया हुआ है। सो इसको जब आप ऐड करेंगे तो delta P by P percentage error अगर हम बात करें this will be equal to three into three, यानी कि three plus four plus three plus four, ये सेवन प्लस सेवन फोर्टीन परसेंट हो गया, ठीक है। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि आपका option number A fourteen percent would be the right answer.